अब्दुल्लागंज में एक पत्रकार ऐसे भी हैं जो लोगों को खबरों के माध्यम से तो पौधारोपण के लिए जागरूक करते ही हैं, साथ ही स्वयं भी टीम बनाकर अपने पाँच साल से पौधे रोप रहे हैं। पाँच सालों में टीम के सहयोगी से करीब तीन हजार पौधे रोप चुके हैं, जिसमें से तीन से चार सौ पेड़ बनने को तैयार हैं। पत्रकार दीपक नागर पाँच सालों से लोगों को जागरूक करते हुए चले आ रहे हैं और केवल पौधारोपण के लिए कहते ही नहीं, बल्कि स्वयं भी पौधारोपण करते हैं। पत्रकार ने सबसे पहले महावीर कॉलोनी मार्ग पर पौधारोपण कर उन पौधों को बड़ा किया। इसके बाद नगर के वार्ड आठ हिरानिया के खेड़ापति माता मंदिर पर पौधारोपण अभियान शुरू किया। दीपक ने हरनिया में चार सालों में मंदिर परिसर, तालाब के चारों तरफ, मुक्तिधाम पार्क, स्कूल व गाँव की सड़कों पर पौधारोपण ग्रामीणों के सहयोग से किया। भोपाल से आठ से दस फीट के पौधे लेकर रोपे जाते हैं ताकि मवेशी इसे ना खाएँ और जल्द बड़े हो सकें। दीपक नागर बताते हैं कि यदि उनके इस अभियान में योगेश तिवारी, गजराज यादव, नीलम मालवीय, संजय नागर, गौरव नागर, महेश मिस्त्री, सुनील नागर, सर्वेश गौर, दिलीप मेघानी का सहयोग नहीं मिलता तो ये सब संभव नहीं था। पर्यावरण को बढ़ाने के लिए सरकार को कॉलोनी निर्माण में सड़कों के बीच पौधारोपण अनिवार्य करना चाहिए। भवन निर्माण की अनुमति तभी देना चाहिए जब घर में जगह के हिसाब से पौधा लगे हों। प्रशासन को सबसे पहले अपने सरकारी कार्यालय में बड़े पौधे लगाना चाहिए, जिससे कि पर्यावरण को बढ़ावा मिल सके।
हम पिछले चार साल से वृक्षारोपण कर रहे हैं। पहले जब हमने देखा कि यहाँ लोग माता पूजन या मंदिर के लिए आते थे तो धूप में खड़े रहते थे, तो उससे प्रेरित होकर हमने यहाँ पौधा लगाना शुरू करा ताकि जो भी श्रद्धालु यहाँ आए उनको धूप ना मिले। इसलिए हम पूरे गाँव में पौधारोपण कर रहे हैं ताकि श्रद्धालु जैसे गाँव में एंटर करें उनको छाँव ही, हर तरफ छाँव मिले। और इसलिए हम, हमने पहले छोटे पौधे लगाए थे नीम वगैरह के, लेकिन वो पल नहीं पा रहे थे। अब दो साल से हम दस फीट के पौधे लगा रहे हैं, पीपल दस फीट के लगा रहे हैं, नीम दस फीट के लगा रहे हैं।
क्या हाल है भैया?
करीब हम तीन से चार हज़ार पौधे लगा चुके हैं, जिसमें से तीन सौ पौधे पल चुके हैं। मुक्तिधाम को हमने पूरा दस फीट के पौधों से पूरा भर दिया है। मंदिर का ग्राउंड पूरा भरा चुका है। गाँव के बाहर जो पार्क है, इस साल उसमें पौधारोपण करना है, बीस पच्चीस पेड़ पीपल के रोपना है। तो इस तरह से हमारा अभियान लगातार जारी है।
कितने लोग इस अभियान में हैं?
इसमें शुरू में एक दो लोग थे, मगर धीरे धीरे अभी पाँच सात लोग हो गए हैं जो समय देते हैं, और करीब एक दर्जन लोग ऐसे हैं जो उत्साहवर्धन करते हैं। तो वो सभी बहुत अच्छी टीम है हमारी, और उनके उत्साहवर्धन के कारण ये सब कुछ हो पा रहा है। इसमें मेन भूमिका जो है गजराज सिंह जी हैं, यादव संजय हैं, एक नीलम सिंह मालवी हैं, ऐसे कई युवा हैं जो लगातार मेहनत कर रहे हैं, उनके कारण ये हमारे प्रयास सफल हो पाए हैं।
कौन कौन से पौधे लगाए अभी तक आपने?
इसमें हर तरह के फल के भी लगाए, अमरूद है, आम है, जामुन है, पीपल है, नीम है, कंजी है, कदम के पेड़ हैं, नारायण के पेड़ हैं, सभी तरह के पेड़ लगाए हैं। अब हम यहाँ पे आयुर्वेदिक जड़ी बूटी वाले पौधे लगाएँगे ताकि अगर किसी को छाल की ज़रूरत है या किसी भी आयुर्वेदिक पौधे की छाल चाहिए, जो भी चीज़ चाहिए उसे यहाँ से आसानी से मिल सके।
जी। आ, जैसे कि अब आपने जो अभी लगभग दो से तीन साल से आप पौधे लगा रहे हैं तो आप क्या फ़ायदे देखते हैं अभी तक कुछ फ़ायदे नज़र आते हैं आपको?
क्या हाल है भैया?
एस बी वर्चुअल्स की जानिब से विंडोज़ टेम्पलेट आपकी खिदमत में हाजिर है।
यहाँ लोगों की मंदिर के प्रति रुचि बढ़ी है, भक्ति बढ़ी है।
ये टू विंडो है, थर्टी सेवेंटी कहलाती है।
भक्ति तो पहले से ही थी, लोगों का इंटरेस्ट ज़्यादा बढ़ा है। लोग आते हैं, सेल्फी लेते हैं, काफ़ी समय बिताते हैं, रुकते हैं थोड़ी देर, तो काफ़ी हमें भी अच्छा लगता है कि हमारी मेहनत जो है सार्थक सिद्ध हुई है।
थर्टी का जो एरिया है इस प्रोपोर्शन में एंकर या वी लॉगर अपने अपीयरेंस शो कर सकता है क्रोमा कट के साथ। और जो सेवेंटी का एरिया है प्रोपोर्शन में, इसमें
और
कोरोना की जैसे कि दूसरी लहर जो आई है तो उसमें कैसे देखते हैं आप पर्यावरण का जो योगदान है कोरोना की दूसरी लहर में उससे आप कैसे
फुटेज या तस्वीर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये खूबसूरत विंडो है, आप अपने न्यूज़ में इस्तेमाल करें, इसको वीलॉग्स के लिए इस्तेमाल करें या अपने प्रोग्राम में इस्तेमाल करें।
कोरोना की दूसरी लहर में अपन ने देखा कि ऑक्सीजन की बहुत कमी हुई है।
इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब करें और इसको डाउनलोड करके फ्री इस्तेमाल करें, कोई रॉयल्टी आपको पे नहीं करना पड़ेगी।
ऑक्सीजन जो जो पौधे देते हैं वो पीपल है, जो सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन देता है, सौ प्रतिशत देता है। रात में भी एकमात्र ऐसा ही पेड़ है पीपल जो रात में भी ऑक्सीजन देता है, जिसके नीचे सोया जा सकता है। लेकिन आजकल लोग घरों में पीपल नहीं लगाते, नीम नहीं लगाते, बरगद नहीं लगाते, तो कम से कम खुली सरकारी जगहों में इनका रोपण होना चाहिए ताकि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन मिल सके। हर साल प्रशासन पौधारोपण के लिए अभियान चलाता है, पौधे भी रोपते हैं, एक फीट के, दो फीट के, तीन फीट के, मगर लगाने के बाद भूल जाते हैं, अगले साल तक वो नष्ट हो जाते हैं। तो मैं चाहता हूँ कि जो प्रशासन है, जो जनप्रतिनिधि हैं, विधायक जी हैं, वो एक बैठक लें और एसडीएम को निर्देशित करें कि जितने भी विभाग हैं और उनकी जो सरकारी जगह है कैंपस की, सबसे पहले उस कैंपस को फुल किया जाए बड़े पौधों के साथ। दस फीट के पौधे लाए जाएं भोपाल से और हर दस फीट पे पेड़ लगाए जाएं पीपल के।
क्या हाल है भैया?
लोगों को शामिल करने की ज़रूरत नहीं है, पहले वो अपने ही घरों को फुल करें, सरकारी कैंपस को फुल करें, पंचायत अपनी पंचायत भवन फुल करें, स्कूल के टीचर जो हैं पहले अपने स्कूल के कैंपस फुल करें, जो भी सरकारी जगह हैं वो फुल होना चाहिए और बिल्कुल टारगेट दिया जाना चाहिए। बिल्कुल एसडीएम को सारे विभाग विभागों को साथ पत्राचार करना चाहिए कि पहले वो अपने कैंपस फुल करें और, और उसके लिए उनको बाध्यता करें कि इतने पलना ही चाहिए, नहीं तो सज़ा का प्रावधान होना चाहिए, नहीं पले हैं।
जी जी।
ये प्रावधान होना चाहिए कि कॉलोनी कटते समय रोड चौड़े हो और उसके बीच में पौधे लगाए जाएं, तभी उन्हें परमिशन मिलना चाहिए। नए कानून आना चाहिए कि बिल्डिंग परमिशन तभी मिले जब वहाँ दो पौधे ऑलरेडी लगे लगाएं लोग, तभी उन्हें बिल्डिंग परमिशन मिलना चाहिए। नियमों में बदलाव होना चाहिए, क्योंकि जंगल तो कटे कट रहे हैं, वर्षों से कट, कटेंगे, मगर आगे क्या नियम अच्छे आ सकते हैं, इस दिशा में काम होना चाहिए, खाना पूर्ति नहीं होना चाहिए।
आपसे मैंने 2020 में एक पीपल का वृक्ष लगाया था, जो मेरी माता जी की स्मरण के पुण्यतिथि के हिसाब से लगाया था। मैंने इसलिए लगाया था कि मेरी माता जी को शांति मिले और जब ये बड़ा होगा दस साल बाद तो इसके नीचे हज़ारों लोग बैठेंगे, जिनको हवा मिलेगी, शांति मिलेगी। मैं ये चाहता हूँ कि जैसे मैंने वृक्ष लगाया है, ऐसे आप लोग भी पर्यावरण से जुड़ें और अधिक से अधिक जितने हो सके वृक्ष लगाएँ।
जी।
ये जो पीपल का वृक्ष है, दो वर्ष पूर्व छोटे से पौधे के रूप में लगाया था, जो आज लगभग छः फीट ऊंचा हो गया है।
जी। और ऐसे कितने पौधे लगाए आपने आपकी शाला में?
हमने पिछले दो साल से निरंतर प्रति वर्ष लगभग बारह बारह पौधे यहाँ पे लगाते हैं, जिनकी हाइट लगभग आठ फीट के करीब होती है, उनको लगाया जाता है। परंतु हमारे साथ विडंबना ये है कि शाला परिसर की कोई बाउंड्री वाल नहीं होने के कारण कतिपय तत्वों द्वारा इन वृक्षों को क्षतिग्रस्त कर दिया जाता है। पिछले दो वर्षों में मात्र ये पीपल का वृक्ष यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है।
जी क्या नाम है आपका?
गिरिराज सिंह यादव।
कितने वृक्ष आप लोगों ने लगाए और आप वृक्ष किस तरीके से लगाते हैं?
वृक्ष साहब पाँच हज़ार वृक्ष हमने लगा चुके हैं।
जी।
इसमें से तीन चार सौ वृक्ष पल गए हैं, बाकी सब सूख गए हैं।
जी।
इसको लगाने से हमें बड़ी खुशी मिलती है और बड़े शौक से पाले हमने इनको।
जी जी।
हाँ।
ये वृक्ष आप लोग कितने सालों से लगाते चले आ रहे हैं?
करीबन हमको होगा चार पाँच साल करीब होगा, चार एक साल, जी।
चार पाँच। ठीक है। और इसके पीछे क्या उद्देश्य है, आप क्या कहना चाहेंगे?
अभी उद्देश्य है कि जहाँ जहाँ खाली जगह वहाँ वहाँ लगाने का प्रयास हम कर रहे हैं अभी।
जी जी।
जी।
तो वृक्ष लगाने से किस तरीके के फ़ायदे आप लोगों को हो रहे हैं? जैसे कि आपने जी।
हाँ, इससे ये ऑक्सीजन मिलती है, छाया मिलती है, हरियाली मिलती है, सुंदरता बढ़ती है।
जी जी जी।
जी।
और आगे अब आपके कितने किस तरीके के वृक्ष लगाने का उद्देश्य है?
अब आगे हमारा उद्देश्य ये नीम, पीपल, ये लगाने का उद्देश्य है।
कितने? जी। जी।
जी।
कहाँ कहाँ लगाए हैं आपने?
अब शमशान घाट लगा है, खेड़ापति माता मंदिर वाले एरिया में लगा है और उधर पानी की टंकी के पास लगा है रेती रोड साइड।
जी। जी। जी जी जी।
और अब लगाने का हमारे तालाब तालाब के चारों तरफ़ लगाने का।
आपकी सेवा में।
हरियाली पूरे मतलब क्षेत्र में जहाँ खाली जगह है वहाँ पर हम वृक्षारोपण करते हैं कि सब जगह हरियाली बनी रहे और आक्सीजन भी मिलती रहे और सुंदरता वृक्ष से ही है।
जी। हम्म।
अपन पेड़ लगाएँगे सुंदरता और अच्छी आएगी इस अपने नगर की।
कब से लगा रहे हैं आप ये?
बचपन से ही वैसे लगाने का बहुत शौक़ है लेकिन अभी हम क्या ग्रुप बना के छः साल से ऊपर हो गए जब से लगा रहे हैं।
लगभग कितने पौधे लगा दिए होंगे आप?
लगभग हमने पाँच हज़ार से ऊपर पौधे लगा दिए हैं उसमें कुछ ख़राब हो गए हैं और कुछ पल गए हैं अच्छे बड़े भी हो गए हैं छायादार भी हो गए हैं फलदार भी हो गए हैं।
कौन कौन से पौधे लगाए आपने?
पौधे हम सभी प्रकार के लगाते हैं फूल फल औषधि वाले जैसे अपना पीपल पीपल सबसे ज़्यादा पीपल गुलमोहर नीम नीम सबसे ज़्यादा पौधे लगाते हैं हम।
जी।
नीम में क्या है एंटीबायोटिक भी है और कई गुण हैं।
कितने लोगों का ग्रुप है आपका जो काम कर रहा है ये?
ग्रुप में एक्टिव में हम क्या है पंद्रह बीस लोग रहते हैं वैसे तो क्या है बहुत बड़ा ग्रुप है।।